Next question, question says point charge plus q minus q 4q uh, plus 4q are kept on the x-axis at point x equal to 0, a और 2a respectively. अब हमें चार ऑप्शन में से बताना है सही कौन सा होएगा। हमारे ऑप्शन है, पहला है कि only Q is in stable equilibrium, none of the charges are in equilibrium, all the charges are in unstable equilibrium, all the charges are in stable equilibrium. ना बहुत ही अगेन बेसिक प्रॉपर्टीज यहाँ अपने को क्लियर होनी चाहिए। सो, हमारे जो चार्जेस हैं, चार्ज रखा हुआ एक चार्ज जीरो कॉमा जीरो पे रखे हमने plus four Q, plus four Q, दूसरा चार्ज रखा है यहाँ पे माइनस क्यू और तीसरा चार्ज रखा है यहाँ पे प्लस फोर क्यू। ऑलराइट, तो ये हमारे चार्जेस यहाँ पे इस तरह कॉन्फ़िगरेशन में रखे हुए हैं। इन दोनों के बीच का डिस्टेंस ए है, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस ए है। नाउ ये बात अपने को पता है कि ये जो क्यू चार्ज है इसके ऊपर इधर एक अट्रैक्टिव फोर्स लग रहा है, इधर एक अट्रैक्टिव फोर्स लग रहा है, दोनों में दोनों फोर्स की वैल्यू बराबर होएगी, हेंस ये वाला आपका इक्विलिब्रियम में है। तो ये वाला चार्ज आपका इक्विलिब्रियम में है। अब हमें कमेंट करना है तीनों चार्जेस के ऊपर। तो ये वाला तो डेफिनेटली हमें ये भी पता है कि दो चार्जेस हैं जिनका अगर मैग्नीट्यूड सेम है तो उनका equilibrium right at the centre mid point पे इक्विलिब्रियम आता है। तो ये आपका इक्विलिब्रियम पॉइंट हो गया। हमें यहाँ पे चेक करने की ज़रूरत है क्या इसके ऊपर भी आपका नेट फोर्स ज़ीरो है। इसके ऊपर भी नेट फोर्स ज़ीरो हुआ तो इसके ऊपर भी नेट फोर्स ज़ीरो होएगा ड्यू टू सिमेट्री। वो चेक करने के लिए हम यहाँ पे करेंगे कि इस फोर क्यू के ऊपर लगने वाला फोर्स जो होएगा एफ नेट वो होएगा के, इसका charge four Q multiplied by इसका charge minus Q divided by A का स्क्वायर, ये तो इसकी वजह से फोर्स आया, प्लस इस फोर क्यू की वजह से होएगा four K four Q multiplied by four Q divided by two A का स्क्वायर। सो ये हो गया के फोर क्यू स्क्वायर और इसके साथ आएगा एक minus sign divide by A square plus ये आएगा sixteen K Q square divided by four A square. यहाँ से इसका कैंसिल हो जाएगा, ये भी फोर क्यू स्क्वायर बचेगा इक्वल टू ज़ीरो। इसका मतलब ये वाला चार्ज भी इक्विलिब्रियम में, सिमेट्री से ये भी इक्विलिब्रियम में होएगा। तो तीनों आपके इक्विलिब्रियम में हो गए। अब हमें कमेंट करना है कि इक्विलिब्रियम आपका स्टेबल है या अनस्टेबल है। अगर आप इस चार्ज को डिस्प्लेस करेंगे इस तरफ, अगर आपने इस तरफ डिस्चार्ज किया तो दोनों के आ, की तरफ अगर इस तरफ डिस्प्लेस हुआ तो इक्विलिब्रियम स्टेबल होएगा, इधर करेंगे तो ये वाला इक्विलिब्रियम आपका अनस्टेबल होएगा। ऑलराइट, और अगर आपने इस चार्ज को इधर या इधर डिस्प्लेस किया तो ये भी अनस्टेबल होएगा, और इधर या इधर इसको डिस्प्लेस किया तो ये भी अनस्टेबल होएगा, ये भी इस तरफ इस तरफ अनस्टेबल होएगा, ये भी अनस्टेबल होएगा। नाउ यहाँ पे हमसे बात कर रहे हैं जो हमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं, उन चार ऑप्शन के बेसिस पे कह सकते हैं कि ओनली अगर हमने इसको इस तरफ किया होता तो स्टेबल इक्विलिब्रियम होता, पर वो ऑप्शन दिया नहीं है। मेरा ख्याल है ये हमें सिर्फ ऑन द लाइन बात कर रहे हैं। सो ऑन द लाइन अगर बात करेंगे तो हम कहेंगे all the charges are in unstable equilibrium. तो अगर आपने इस लाइन पे कहीं पे भी चार्ज को आपने डिस्प्लेस किया तो वो सारे आपके स्टेबल, अभी तो इक्विलिब्रियम है बट वो सारा अनस्टेबल की कंडीशन होगी, बिकॉज उस केस में चार्जेस के ऊपर अनबैलेंस फोर्स होएगा and they will not come back to their original position. So based on this हम कह सकते हैं कि option number C, all charges are in unstable equilibrium would be the most likely correct answer.